Hello everyone, good morning. स्वागत है आप सभी का onlinestudyzone में। आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं Geography का लेक्चर नंबर सिक्स और जिसमें देखेंगे एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक और वो है भारत की जलवायु। इंडिया के क्लाइमेट से रिलेटेड अक्सर क्वेश्चंस पेपर में देखने को मिलते रहते हैं, तो आज की इस वीडियो में आपके लिए लेकर आया हूँ top thirty three most important M C Q. तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। अगर आपने बाकी के लेक्चर को नहीं देखा है आप उसको ज़रूर देखिए। मैं पूरी पूरी कोशिश करूँगा लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देने की, या फिर आप प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हैं। Geography का प्लेलिस्ट अलग से मैंने बना रखा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। आज के इस वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन ये बनता है कि दक्षिण पश्चिम मानसून कब तक पूरे देश में सक्रिय हो जाता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर डी, पंद्रह जुलाई तक पूरे भारत भर में ये सक्रिय हो जाता है दक्षिण पश्चिम मानसून। सबसे पहले बात करें तो भारत में सर्वप्रथम जो मानसून आता है, मानसून की जो पौने आती है वो अंडमान निकोबार द्वीप समूह में एक मई को पहुंचती है। उसी तरह से आगे बढ़ते हुए एक जून तक अगर बात करें तो केरल के साथ साथ चेन्नई में पहुंचती है और उसी तरह से पंद्रह जून तक मुंबई के साथ साथ कोलकाता से पूरे ये कवर करती है और इस तरह से हम देखें तो पंद्रह जुलाई तक पूरे भारत को ये कवर कर लेती है। तो इस पॉइंट्स को आप याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सेकंड क्वेश्चन क्या कह रहा है कि भारतीय उपमहाद्वीप पर ग्रीष्म ऋतु में उच्च तापमान एवं निम्न दाब हिंद महासागर में वायु का कर्षण करते हैं, जिसके कारण प्रभावित होती है। तो बताइए कि क्या होगा करेक्ट आंसर। इस क्वेश्चन की अगर हम राइट आंसर की बात करें तो options B will be correct answer, दक्षिण पश्चिम मानसून, ठीक है। ऑप्शंस बी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। और भारत में जो सर्वाधिक वर्षा होती है वो दक्षिण दक्षिण पश्चिम मानसून से ही होती है, ठीक है। अगला पॉइंट देखिए, पुणे में मुंबई से कम वर्षा होती है, इसका कारण क्या है? क्योंकि देखिए ये इस क्वेश्चन को थोड़ा सा घुमाकर भी पूछा सकता है कि मुंबई में पुणे से अधिक वर्षा होती है, इसका कारण क्या? तो दोनों का तो मतलब वही है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? तो right answer will be option D, यानी कि यह वृष्टि छाया में पड़ता है। सबसे पहले बात करते हैं कि वृष्टि छाया क्या है। वृष्टि छाया को इंग्लिश में कहते हैं रेन शैडो एरिया, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि किसी पर्वत श्रेणी का वह क्षेत्र जहाँ पर जो हवाएं होती है वो ढाल के सहारे नीचे उतरती हैं और जहाँ पर उसका औसत वर्षा जो होता है वो अपेक्षाकृत कम होता है, उस टाइप से क्षेत्र को हम कहते हैं वृष्टि छाया प्रदेश, ठीक है। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो दोनों ही कंडीशन में क्वेश्चन का राइट आंसर आपका यही होता। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर में कह रहा है कि भारतवर्ष में सर्वाधिक वर्षा किस क्षेत्र में होती है? भारत में जो सर्वाधिक वर्षा होती है वो किस क्षेत्र में होती है? तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। जहाँ पे आपको मेघालय दिखे तो पहले तो उसको टिक करेंगे, क्योंकि भारत में सर्वाधिक जो वर्षा होती है पूरे विश्व में सबसे ज़्यादा वर्षा होती है मेघालय के मासिनराम में, ठीक है। तो करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पश्चिमी घाट, हिमालय क्षेत्र और Meghalaya. Option A will be right answer. Next प्रश्न है कि भारत की जलवायु की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता कौन सी है? भारत की जलवायु की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता कौन सी है?
तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी, यानी कि पवनों की दिशा में परिवर्तन। Option C will be right answer. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स में देखिए क्या कह रहा है कि भारत के किस राज्य में जाड़े के मौसम में वर्षा होती है। तो जाड़े के मौसम में वर्षा किस राज्य में होती है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number B, Tamil Nadu. अब बात करते हैं कि तमिलनाडु में जो वर्षा होती है किस मानसून से होती है? उत्तर पूर्वी मानसून से होती है, ये पॉइंट याद रखेंगे। Option B will be correct answer. अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें और आज के इस वीडियो का लाइक का टारगेट मैं रखता हूं पाँच सौ लाइक का। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को पाँच सौ लाइक का टारगेट मैं आपको चाहता हूं कि आप कंप्लीट करो और मुझे यकीन है कि आप बहुत जल्द इसको कर दोगे। भारत में निम्नलिखित में से किस प्रकार का वन सर्वाधिक वृद्धि क्षेत्र में पाया जाता है? यहाँ पे एक्चुअली वन होना चाहिए था, थोड़ा सा ये मिसप्रिंट है। तो वन सर्वाधिक वृद्धि क्षेत्र में पाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर की अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर सी होगा बिल्कुल करेक्ट, उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन। और ये बहुत ही वी वी आई प्रश्न है, आप इसको याद रखिएगा, कई बार ये पेपर में रिपीट भी हुआ है और आगे आने के एग्जाम्स में चांसेस भी बहुत ही ज़्यादा है। तो उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन जो कि भारत में सर्वाधिक वृद्धि क्षेत्र में ये पाया जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रश्न क्या कह रहा है कि यद्यपि भारत का केवल दक्षिणी भाग उष्णकटिबंधीय में स्थित है, तथापि संपूर्ण भारत की जलवायु उष्णकटिबंधीय है, इसका कारण क्या है? अगर आपसे कोई पूछे कि भारत की जलवायु कैसी है तो भारत की जलवायु उष्णकटिबंधीय होती है। कभी कभी पेपर में ये क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है कि भारत की जलवायु कैसी है, तो उस कंडीशन आपको टिक करना होता है भारत की जलवायु उष्णकटिबंधीय है। तो इसका कारण क्या है आपको ये बताना है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन डी होगा, ऊंची हिमालय पर्वत श्रेणियाँ उत्तरी ठंडी हवाओं से इसकी रक्षा करती है, इसलिए ऑप्शन नंबर हम डी को टिक करेंगे। Option D will be correct answer. Next प्रश्न में क्या कह रहा है कि भारतीय मानसून का वर्णन सबसे पहले किस अरब विद्वान के द्वारा किया गया था? भारतीय मानसून का वर्णन सबसे पहले किस अरब विद्वान के द्वारा किया गया था? इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? Option number B, Al Masudi. Al Masudi कौन थे? तो ये एक प्रमुख जो कि अरब भूगोलवेत्ता थे। ठीक है, अरब भूगोलवेत्ता थे, इसको आप याद रखेंगे। और यहाँ से एक क्वेश्चन बन सकता है कि मानसून जो है वो किस का किस शब्द का ये किस भाषा का शब्द है? तो याद रखेंगे मानसून एक अरबी भाषा का ही शब्द है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है कि भारत के पश्चिमी समुद्री तट पर वर्षा किस मानसून से होती है? तो ध्यान दीजिएगा, पश्चिमी समुद्री तट पर जो वर्षा होती है वो किस मानसून से होती है? तो राइट आंसर इस जगह ऑप्शन नंबर डी, दक्षिण पश्चिम। ठीक है, option number D correct answer होगा, दक्षिण पश्चिम मानसून से होती है। सबसे पहले तो केरल में ही पहुंचता है, उसके बाद ही पूरे संपूर्ण भारत में फैल जो कि ये सक्रिय होता है, जैसे कि ऊपर हम लोगों ने देखा था। नेक्स्ट प्रश्न क्या कह रहा है कि दक्षिण पश्चिम मानसून काल में निम्नलिखित स्थानों में से सबसे कम वर्षा कहाँ होती है?
ये क्वेश्चन इतना बार रिपीट होता है कि मैं आपको क्या बताऊं। जलवायु से अगर क्वेश्चन सबसे पहला अगर मुझे लगता है कि कोई बनता है तो यही क्वेश्चन पहली बार उठाया जाता है। तो देखिए जलवायु से अगर आपको याद रखना है तो इस क्वेश्चन को तो फिलहाल आप याद रखेंगे रखेंगे, लेकिन मैं आपको बता दूं कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो दक्षिण पश्चिम मानसून में सबसे कम जो वर्षा होती है वो चेन्नई में होती है। देखिए चेन्नई में जो वर्षा होती है अधिकांश वर्षा होती है उत्तर पूर्वी मानसून से, जैसे कि हम लोगों ने ऊपर में देखा हुआ था। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं और इस क्वेश्चन को आप अच्छे से याद रखेंगे। अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि भारत में सबसे अधिक तथा सबसे कम वर्षा प्राप्त करने वाले दो राज्यों का सही क्रम क्या है? तो क्या होगा? सबसे अधिक वर्षा तो आपको पता है कि मेघालय में ही होता है, मेघालय के मासिनराम में, जो कि दुनिया का सबसे ज़्यादा यहाँ पे वर्षा होता है। ठीक है, और सबसे कम वर्षा की बात करें तो राजस्थान। ठीक है, भारत का सब जो राजस्थान है वो सबसे आ, कह सकते हैं कि सबसे कम वर्षा प्राप्त करता है। इसका जो जैसलमेर है वो कह सकते हैं कि दस परसेंट दस सॉरी दस सेंटीमीटर से कम भी कम वर्षा यहाँ पे होता है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि सबसे अधिक मेघालय, सबसे कम Rajasthan. Option B will be right answer. Next प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन भारतीय मानसून को प्रभावित नहीं करता है? तो बताइए कि कौन निम्नलिखित में से भारतीय मानसून को प्रभावित नहीं करता है। काफ़ी अच्छा प्रश्न है। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? Right answer will be option D, Gulf Stream. देखिए मैं आपको बता दूं कि जो भारतीय प्रायद्वीप है वो हिंद महासागर में स्थित है, जिस पर क्या होता है कि मानसून और भूमध्य रेखा का प्रभाव तो पड़ता है, लेकिन जो गल्फ स्ट्रीम है ये क्या है? तो गल्फ एक स्ट्रीम एक महासागरीय धारा है जो कि उत्तरी अटलांटिक महासागर में ये कह सकते हैं कि अमेरिकी जो अमेरिका महाद्वीप है उसके दक्षिण पूर्वी तट पर ये बहती है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि इसका तो कोई मतलब नहीं होता कि भारतीय मानसून से, इसलिए ऑप्शन नंबर डी को टिक करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रश्न क्या कह रहा है कि निम्न में से किस राज्य में प्रत्यावर्ती मानसून का अधिक प्रभाव होता है? प्रत्यावर्ती मानसून का अधिक प्रभाव किस पे होता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हम ऑप्शन नंबर सी को टिक करेंगे, Tamil Nadu. Option C will be correct answer. Next प्रश्न क्या बनता है कि ग्रीष्म काल में आने वाले तूफानों को निम्नलिखित में से किस राज्य में काल वैसाखी के नाम से जाना जाता है? जो ग्रीष्म काल में तूफान आते हैं उसको किस राज्य में काल वैसाखी के नाम से जाना जाता है? तो काल वैसाखी के नाम से जाना जाता है पश्चिम बंगाल में। Option D will be right answer. ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखिए क्या करें, मानसूनी जलवायु की प्रमुख विशेषता क्या है? मानसूनी जलवायु की प्रमुख विशेषता क्या है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, वायु की दिशा में मौसमी परिवर्तन। ठीक है, ऑप्शन डी राइट आंसर है। नेक्स्ट प्रश्न क्या करें कि मानसिनराम और चेरापूंजी में अधिक वर्षा होती है क्योंकि, इसका कारण क्या होता है? दुनिया में सबसे अधिक वर्षा यहाँ पे होता है, तो बताइए।
तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यहाँ की जो पहाड़ियाँ हैं वो कीप की आकृति की हैं। Option D will be a right answer. कुछ लोग क्या करते हैं कि फ्रेंड्स आप लोग शेयर नहीं किया करते हो यार, दोस्तों के साथ शेयर किया कीजिए, तभी तो अपनी फैमिली बहुत जल्द आगे की तरफ बढ़ेगी और ना हमारी फैमिली यहीं के यहीं रह जाएगी। तो ऐसे में आपको भी पता है कि चैनल को ग्रो तो करना ही है, तो आप लोग शेयर किया कीजिए अपने दोस्तों के साथ। दक्षिण पश्चिम मानसून निम्नलिखित में से किस प्रदेश में सर्वप्रथम प्रवेश करता है? दक्षिण पश्चिम मानसून निम्नलिखित में से किस प्रदेश में सर्वप्रथम प्रवेश करता है? सबसे पहले हम लोगों ने फर्स्ट क्वेश्चन में इसके बारे में डिस्कस किया हुआ था। तो देखिए मैं अपने आपको बताया था कि सबसे पहले जो केरल में एक जून को होता है और पंद्रह जुलाई तक पूरे भारत में सक्रिय हो जाता है दक्षिण पश्चिम मानसून। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, केरल। ठीक है, आगे देखिए नेक्स्ट है, असम, पश्चिम बंगाल तथा उड़ीसा राज्यों में मानसून पूर्व आने वाली तड़ित झंझाएं निम्न में से किस नाम से जानी जाती हैं? असम में, पश्चिम बंगाल में, उड़ीसा में राज्यों में मानसून जो पूर्व से आने वाली जो तड़ित झंझाएं होती हैं उनको किस नाम से जानी जाती हैं? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, नॉर्वेस्टर। ठीक है, नॉर्वेस्टर्स के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, भारत के किस भाग में सर्वाधिक दैनिक तापांतर पाया जाता है? सर्वाधिक दैनिक तापांतर पाया जाता है, बताइए। तो चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर देखते हैं। करेक्ट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, राजस्थान के मरुस्थलीय क्षेत्रों में। Option D will be correct answer. मैं आपको बता दूं कि राजस्थान में सर्वाधिक वार्षिक तापांतर अगर बात करें तो कहाँ पे होता है? चूरू में होता है। और न्यूनतम वार्षिक तापांतर जो होता है वो डूंगरपुर में होता है। क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग हम बात करें तो यहाँ पे दैनिक तापांतर पूछा गया था। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि सर्वाधिक दैनिक जो तापांतर होता है वो राजस्थान के मरुस्थलीय क्षेत्र जो होता है वो जैसलमेर में होता है। और न्यूनतम दैनिक तापांतर की बात करें तो वो होता है वोसवाड़ा। ठीक है, वोसवाड़ा राजस्थान का ही है, वोसवाड़ा। तो इन सभी चीज़ों को आप याद रखेंगे। अगला पॉइंट क्या कह रहे हैं, निम्नलिखित में से किस स्थान पर सबसे कम वार्षिक वर्षा होती है? तो बताइए कि राइट आंसर क्या होगा। किस स्थान पर सबसे कम वार्षिक वर्षा होती है? तो वार्षिक वर्षा की बात करें तो लेह में होता है। Option number D correct answer होगा लेह। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि भारत का सबसे शुष्क भाग कौन सा है? भारत का सबसे शुष्क भाग कौन सा है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर ए होगा जैसलमेर। भारत में जो पश्चिमी राजस्थान का जैसलमेर है वो सबसे शुष्क क्षेत्र है, जहाँ पे मैंने आपको बताया कि दस परसेंट से सॉरी परसेंट नहीं यार दस सेंटीमीटर से भी कम वर्षा होती है। क्लियर, तो ये पॉइंट आप याद रखेंगे। अगला पॉइंट में क्या कह रहा है कि चेन्नई की जलवायु कोलकाता की जलवायु की तुलना में गर्म हो क्यों रहती है, जबकि दोनों स्थान समुद्री तट पर स्थित है? तो बताइए देखिए जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आपको देखने को मिले तो उस कंडीशन में आपको एक चीज़ देखना होता है कि भूमध्य रेखा से दूरी, ठीक है। तो यहाँ पे कहने का तात्पर्य ये हुआ कि देखिए चेन्नई भी है वो समुद्र के किनारे ही समुद्री तट पर स्थित है, कोलकाता भी जो भी वो समुद्र तट पर स्थित है। तो इन दोनों के जो जलवायु की तुलना में जो चेन्नई है वो ज़्यादा गर्म क्यों है? क्योंकि आपको पता है कि जो चेन्नई है वो भूमध्य रेखा के नज़दीक पड़ता है, इस वजह से कह सकते हैं। तो करेक्ट आंसर हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, चेन्नई विषुवत रेखा से अधिक समीप है। Option number C correct answer होगा, ठीक है। इस तरह से आप याद रखेंगे। नेक्स्ट प्रश्न क्या कह रहा है कि तमिलनाडु में शरदकालीन वर्षा अधिकांशतः किन कारणों से होती है? तो देखिए मैंने आपको ऊपर में बताया था कि तमिलनाडु में जो वर्षा होती है वो उत्तर पूर्वी मानसून से होती है। ऑप्शन सी राइट आंसर होगा, option C will be correct answer. अक्टूबर नवंबर महीने में अधिकांश यहाँ पे वर्षा होती है जो कि शरदकालीन वर्षा कह सकते हैं। जम्मू कश्मीर में होने वाले शीतकालीन वर्षा का कारण क्या है? देखिए कभी कभी जम्मू कश्मीर देगा या फिर कभी कभी उत्तर भारत में भी लिख सकते हैं कि उत्तर भारत में शीतकालीन वर्षा होने का कारण क्या है, तो उस कंडीशन में क्या होता है, पश्चिमी विक्षोभ। Option B will be right answer. ये सभी क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे कई क्वेश्चंस तो बार बार रिपीट भी होते रहते हैं, तो आप इनको अच्छे से कोशिश कीजिएगा कि याद रखने की। नेक्स्ट प्रश्न क्या कह रहा है कि भारत के पश्चिमी तटों में ग्रीष्म में अति उस उच्च वर्षा मुख्यतः किसके कारण होती है? ग्रीष्म में अति उच्च वर्षा जो होती है वो किस कारण से होती है, किसके कारण से होती है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हम किसे टिक करेंगे, ऑप्शन ए को, उष्णकटिबंधीय अवस्थिति को टिक करेंगे। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट प्रश्न क्या कह रहा है कि अक्टूबर और नवंबर के महीनों में कहाँ पर अधिक वर्षा होती है? अक्टूबर और नवंबर महीने में अधिकांश जो वर्षा होती है कहाँ पे होता है, अधिक वर्षा होती है? तो कोरोमंडल तट पर। Option number D right answer होगा, कोरोमंडल तट पर, ठीक है, कोरोमंडल तट पर। नेक्स्ट, यदि भारत में कर्क रेखा के स्थान पर विषुवत रेखा होती तो यहाँ की जलवायु पर क्या प्रभाव पड़ता? तो बताइए, अगर कर्क रेखा जैसे कि हमारे बीचों बीच से होकर के गुजरता है, ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि अगर कर्क रेखा ना गुजर करके विषुवत रेखा गुजरती तो हमारे यहाँ की जो जलवायु है वो किस तरह से होती, तो जलवायु पर क्या प्रभाव पड़ता? तो जलवायु पर ये सीधा प्रभाव पड़ता कि अधिक ताप हो जाता, क्योंकि विषुवत रेखा होने की वजह से वो क्या करता कि सूर्य का जो प्रकाश है वो सीधे हम हमेशा पड़ता रहता, तो उस तरह से कह सकते हैं तो अधिक ताप हो जाता और अधिक ताप होने की वजह से वर्षा भी अधिक होती। ऑप्शन नंबर हम बी को टिक करेंगे, ठीक है। आगे देखिए, नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है कि देश के किस भाग में मानसून के अरब सागर एवं बंगाल की खाड़ी दोनों ही शाखाओं से वर्षा होती है? यानी कहने का तात्पर्य हमारा ये हुआ कि इधर से भी वर्षा होती है, इधर से भी वर्षा होती है, तो वो आपको बताना है कि किस भाग में।
तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, पंजाब में। ठीक है, पंजाब में क्या होता है कि अरब मानसून और बंगाल की खाड़ी दोनों से ही इसको वर्षा प्राप्त होती है, तो ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाता है। अगला प्रश्न कह रहा है कि भारत के कोरोमंडल तट जो सर्वाधिक वर्षा होती है, बताइए किस मानसून से, या सॉरी यहाँ पे मानसून है किस महीने में आपसे पूछा है कि भारत में जो कोरोमंडल तट पर सर्वाधिक वर्षा होती है, तो मैंने आपको बताया था कि उत्तर पूर्वी मानसून के कारण जो होता है वो अधिकांश वर्षा यहाँ पे होती है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, यानी कि अक्टूबर नवंबर में होता है। Option D will be right answer. अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि भारत का अधिकांश भाग कर्क रेखा के उत्तर में स्थित है, पर इसे एक उष्णकटिबंधीय देश कहा जाता है, क्यों? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, देश की जलवायु का निर्धारण उष्णकटिबंधीय मानसून से होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर हम डी को टिक करेंगे। मैंने आपको बताया था कि भारत की जो जलवायु है उष्णकटिबंधीय माना जाता है, आप इसको याद रखेंगे। नेक्स्ट प्रश्न क्या कह रहा है कि मानसून किस भाषा का शब्द है? ऑलरेडी हम लोग इसके बारे में डिस्कस कर चुके हैं। तो मानसून जो है वो अरबी भाषा, ठीक है, अरब की एक अरब भाषा हम कह सकते हैं, अरबी भाषा। नेक्स्ट प्रश्न, भारत को सर्वाधिक जो वर्षा प्राप्त होती है मुख्यतः प्राप्त होती है किससे, किस मानसून से? बहुत ही वीवीआई प्रश्न, ऑलरेडी हम इसके बारे में कई बार डिस्कस कर चुके हैं ऑलरेडी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, दक्षिण पश्चिम मानसून से सर्वाधिक वर्षा होती है। ठीक है, आगे देखिए, अब आपके लिए दो क्वेश्चन है, नीचे कमेंट्स करके बताएं कि इन दोनों क्वेश्चंस का राइट आंसर क्या होगा। पहला क्वेश्चन ये कि भारत के उत्तरी मैदानों में शीतकाल में वर्षा होती है, किस मानसून के कारण, नीचे कमेंट्स करके बताएंगे। साथ साथ एक और क्वेश्चन ये कि भारत के किस राज्य में सर्वाधिक वर्षा होती है। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन, नीचे कमेंट्स करके बताइए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और लाइक का जो मैंने टारगेट आपको पाँच सौ लाइक्स बताया आप इसको कंप्लीट करें, और नेक्स्ट वीडियो बहुत जल्द अपलोड करूँगा। तो इस वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए वीडियो के साथ। Keep watching, keep learning, have a good day.